नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक मित्र ने पूछा है कि सर विटनेस प्रोटेक्शन स्कीम यानी साक्षी सुरक्षा योजना के बारे में कुछ बताइए। तो सुप्रीम कोर्ट ने वर्ष 2018 में Mahendra Chawla and others versus Union of India जो क्रिमिनल पिटिशन नंबर 156 था, इसमें फैसला देते हुए गवाहों की सुरक्षा के लिए विटनेस प्रोटेक्शन स्कीम यानी गवाह या साक्षी सुरक्षा योजना की बात कही। इससे पहले कि मैं बताऊं ये योजना क्या है, गवाह या विटनेस कौन होते हैं, मैं आपको ये समझा दूं। तो विटनेस जो शब्द है इसे ना तो हमारे एविडेंस एक्ट में कहीं डिफाइन किया गया और ना ही विटनेस शब्द को यानी साक्षी शब्द को सीआरपीसी में कहीं डिफाइन किया गया। तो विटनेस कौन होता है? तो इसके लिए बेंथम साहब जो हैं, जो बहुत बड़े लॉ स्कॉलर रहे हैं, उन्होंने कहा है कि witnesses are the eyes and ears of justice, मतलब साक्षी इतने महत्वपूर्ण हैं कि वो न्याय के आंख और कान होते हैं। आप में से कई लोग सोचते हैं कि न्याय की देवी जो जस्टिसिया हैं उनकी आंख में पट्टी क्यों बंधी होती है? उसका कारण सिर्फ इतना है कि न्याय की देवी यानी न्याय के देवता जिन आंखों से देखते हैं वो है साक्षी यानी कि विटनेस। विटनेस का प्रोटेक्शन बहुत जरूरी है क्योंकि न्याय उनके द्वारा ही संभव हो पाता है। जो वो स्टेटमेंट देते हैं, वो जो डिपोजिशन करते हैं, जो उनके एग्जामिनेशन है, सारा कुछ उस पर दारोमदार होता है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने गुजरात राज्य बनाम अनिरुद्ध सिंह के मामले में ये कहा था कि प्रत्येक उस गवाह जिसे अपराध के घटित होने की जानकारी है का यह महत्वपूर्ण कर्तव्य है कि वो गवाही देकर राज्य का सहयोग करें। अगर हम क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की बात करें तो 2003 की जो मलीमत कमेटी थी उसने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि यदि किसी अपराध की घटना के बारे में गवाह गवाही देकर वह सच्चाई की खोज में न्यायालय को सहयोग देने का कार्य करता है तो एक पावन कर्तव्य को निभाता है। जहीरा हबीबुल्लाह शेख और अन्य बनाम गुजरात राज्य का एक मामला था जिसमें उचित विचारण यानी फेयर ट्रायल की परिभाषा देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यदि साक्षियों को यानी विटनेसेस को धमकी मिलती है, कोई थ्रेटन करता है अथवा उन्हें झूठी गवाही देने के लिए मजबूर किया जाता है तो ऐसी स्थिति में नहीं कहा जा सकता कि फेयर ट्रायल हुआ होगा या निष्पक्ष विचारण हुआ होगा। एक अन्य मामले की बात करें जिसे बेस्ट बेकरी कांड कहा जाता है, यहाँ जो 2002 के गुजरात दंगे थे इसमें एक इमारत में आग लगाकर 14 लोगों को जान से मार डाला गया। यह घटना 1 मार्च की आधी रात को हुआ था। इस मामले में ट्रायल कोर्ट ने सभी 21 अभियुक्तों को बरी कर दिया था। अदालत का फैसला था कि मामले के मुख्य गवाह कोर्ट में अपने बयान से मुकर गए जो उन्होंने पुलिस को दिए थे। बाद में जो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन था उसने सुप्रीम कोर्ट से निवेदन किया कि वह ट्रायल कोर्ट के इस आदेश को खारिज करे। मानव अधिकार आयोग के जो एडवोकेट थे एस मुरलीधर एटीआर और पी आर राव ने इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में उठाया था। सुप्रीम कोर्ट ने फिर महेंद्र चावला एंड अदर्स बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, यह एक रिट पिटिशन था जो एक सौ छप्पन इसका क्रिमिनल केस नंबर था और 2016 में ये जो है फैसला आया था, जिसमें गवाहों की सुरक्षा योजना की बात की थी और 2018 में इसे मंजूरी भी दे दी गई थी। यह योजना केंद्र सरकार ने तय की है। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस को मानते हुए एक योजना तैयार की है जिसे विटनेस प्रोटेक्शन स्कीम कहा जाता है और अब केंद्र, राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को भी इसे पूरी तरह लागू करने को कहा गया है। जस्टिस ए के सीकरी और जस्टिस अब्दुल नजीर की पीठ ने कहा कि यह योजना आर्टिकल 141 और 142 के तहत अब कानून होगा जब तक कि देश की संसद इस मुद्दे पर कोई कानून पास नहीं करती। बेंच ने देश के सभी राज्यों को निर्देश जारी किया कि वे 2019 के अंत तक कमजोर गवाहों की सुरक्षा के लिए कोई पॉलिसी की स्थापना करें, कॉम्प्लेक्स की स्थापना करें। 2018 की योजना क्या थी आप जानें। बेंच ने कहा था कि इस योजना की महत्वपूर्ण बातें हैं कि गवाहों को होने वाले खतरों की पहचान करें, पुलिस प्रमुखों जो पुलिस के ऑफिसर्स हैं उनके द्वारा खतरों का विश्लेषण कर रिपोर्ट की तैयार की जाए, इस तरह का कदम उठाया जाए कि गवाह और आरोपी जांच के दौरान आमने सामने न आए, पहचान की उनकी सुरक्षा की जाए, पहचान को बदलना, गवाहों को कहीं और ले जाना, गवाहों को योजनाओं के बारे में बताना, इसकी सिक्रेसी रखना और रिकॉर्ड की सुरक्षा करना, ये सब भी इस योजना के भाग हैं। सेंट्रल होम मिनिस्ट्री ने जो योजना बनाई है उसमें गवाहों की तीन श्रेणियां बनाई गई हैं। ऐसा मामला जिसमें मामले की सुनवाई या उसके बाद गवाह या उसके परिवार के सदस्यों को जान का खतरा हो, या ऐसा मामला जिसमें गवाह या उसके परिवार के सदस्यों की सुरक्षा, उनकी प्रतिष्ठा और उनकी प्रॉपर्टी को खतरा हो, ऐसी स्थिति में उसमें मामले की सुनवाई या उसके बाद गवाह या उसके परिवार के लोगों को उत्पीड़ित करने या धमकाने का खतरा हो, तो नई योजना के अनुसार गवाह अपनी सुरक्षा के लिए उचित अधिकारी या जिला में आवेदन कर सकता है जहां अपराध हुआ है। इस अथॉरिटी के जो चेयरपर्सन होंगे वो जिला न्यायाधीश या सत्र न्यायाधीश होंगे और जिले के पुलिस प्रमुख उसके सदस्य होंगे और प्रोसिक्यूशन का प्रमुख सदस्य जो है इसका सचिव होगा। किसी गवाह से सुरक्षा का आवेदन मिलने के बाद उसकी सुरक्षा के खतरे का आकलन किया जाना चाहिए। योजना में इस बात का भी उल्लेख है कि किस तरह की सुरक्षा का आदेश दिया जा सकता है। अथॉरिटी को पहचान सुरक्षा, पहचान को बदलने और गवाह को कहीं और ले जाने का भी अधिकार दिया गया है। कोर्ट ने इस प्लान के बारे में यह भी कहा है कि क्योंकि यह लाभकारी और कल्याणकारी योजना है, इसका उद्देश्य देश में आपराधिक न्याय प्रणाली को मजबूत करना है। तो विटनेसेस जो कि न्याय के आंख और कान हैं, जैसा कि बेंथम साहब ने कहा, इनको उचित सुरक्षा दिलाया जाना ये बड़ा महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब तक विटनेसेस को प्रोटेक्शन नहीं मिलेगा, उनके अधिकार सुरक्षित नहीं होंगे, तब तक न्याय सुनिश्चित करना आसान नहीं होगा। मुझे उम्मीद है कि आज के इस छोटे से लेक्चर में आपने विटनेस प्रोटेक्शन स्कीम यानी गवाह सुरक्षा योजना के बारे में कम शब्दों में ठीक-ठीक बात समझी होगी। जुड़ते हैं फिर अगले लेक्चर में, समझते हैं देश दुनिया के कठिन कानून को आसान शब्दों में। जुड़े रहिए। जय हिंद।